तथागत बुद्ध के अनुसार अर्हत उपशांत कैसे होता है? अर्हत सम्यक ज्ञान द्वारा विमुक्त हो उपशांत होता है और वैसे ही उसके मन, वाणी और कर्म भी शांत होते हैं, जिसे उपलब्ध प्राणी पदार्थों तथा भोगों की नश्वरता का पूर्ण ज्ञान सुदृढ़ है, वह उनका मोह सर्वथा छोड़ देता है। इसलिए उनकी वासनाओं से पूर्ण मुक्त हो जाता है। अतएव वह संतुष्ट जीवन होता है और उसके मन, वाणी तथा कर्म सब शांत होते हैं। नमो बुद्धाय।